नमस्कार न्यूज क्लिक में आपका एक बार फिर्ट से स्वागत है आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कारिक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नजर से दो हजार बाइस बहुत यूनीक वर्ष है हिंदुसान के इतिहास में यह वह वर्ष है जो राजा रामोहन रॉय का अब कुछे दून पहले उनका एक्जाट डेट किया गया और यह पूरा साल जगा जगा पे अलग अलग तरीके से राजा रामोहन रॉय के बारे में बात सुनते रहेंगे उनके बारे में लेख पढ़ते रहेंगे क्योंकि जो आधुनिक भारत है उसको इसको दिशा देने में राजा रामोहन रॉय की बहुत बड़ी भूमी करते हैं तो आज हम बात करेंगे सुश्मिता दासगुपता से जो सोशल साइंटिस्ट हैं सोशल लॉजिस्ट हैं इन्होंने बड़ी प्यूलियरली स्टील इंडस्री में अपना सारा प्रोफेशनल करियर बिताया है लेकिन सबसे जान जाती हैं क्योंकि इन्होंने एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट पर अपना प्यूजी किया था वो था पॉप्लर कल्चर एन अमिताब बच्चे उसके उपर काम किया था तो बहुत ही सुश्मिता आप मतलब डाइवर्स सी फाइड फील्ड में आपने दिनों टूफिफ्टी एट वर्ट अनिवर्सरी के ओकेशन पर आपने दुबारा से एक तरह से हम कहें कि एक इंटरफेट एक्टिविजम का प्रोसेस को शुरू किया मंदिरों में जाके आपने और्गनाइज किया पुजारियों को कि किस तरह से इंटरफेट कर सकें तो ज और राजा राम मोहन रॉय के साथ इसका क्या वास्तविक्ता है अक्चली निलान जन राजा राम मोहन रॉय का जब सेलिब्रेशन की टाइम आये हैं इंट लास्ट यह 27 सेप्टेंबर से यह रान अप शुरू हो गया था तो जगा जगा में हमें बुलाया गया है और बहुत स्कॉलर्स को बुलाया जा रहे हैं कि राजा राम मोहन रॉय के बारे में आप कुछ बताईए तो हमने भी एक-दो जगा गये और बताया थोड़ा लिखा भी फिर हमने सोचा कि देखो राजा राम मोहन रॉय तो एंटी-डॉलेटर थे वह आइडॉलेटर थे वह आइडॉ हमने देखा कि उनके काफी सारे आइडियाज हैं और वान अफ तब मेजर आइडियाज जिसके उपर बल्बूते पर उनके सारे और भी आइडियाज खड़े हुए हैं वह इंटर फेफ हर्मनी उनके लिए इंटर फेट यूनिटिट हा हमारे लिए तो हर्मनी तक हम गए उत युकता में हमारे पास में सातनी एक स्लम है उस्लम ने कुछ जमीन इंक्रोच कर दिया जगा जगा मंदिर बनाया तो उनके जो पूजारी है उनको मैं ने अप्रोच किया मैंने कहा कि आप मेरे लिए काम कर सकते हैं आपको पता है राजा राम महुन राय कौन है तो वेगली व वह राजी हो गया और बहुत ही खुशी हुए तो सारे लोग स्लम से मेरे घर आए और हम बैट-बैट के सारे जो रिलिजिस टेक्स्ट है उनसे वही स्टैंजा निकाले जहां पर इंटर्फिय थार्मनी हो सकता है और यह मुश्किल था हर टेक्स्ट में यह बहुत मुश्कि के बाद initially हमने Arabic Hebrew इसमें सब प्रैक्टिस शुरू के पर वो उनके naturally ना तो मेरे तंग में आए ना तो उनके तंग में तो हमने बंगला में किया बंगला में translate किया और उसके बाद जो हुआ यह है कि यह जो slum है basically slum and they are not exposed really पर उनमें जो इलेशन है न पर तब आप उनका चे इसको पता है गुरू ब्रंट सब्सक्राइब उसने एक उंका सुना और गुरू ब्रंट में और भी नानक का प्राथना सुना और जब गुद्धिसंध धंवापदस से उसनी श्लूक सुना गायत्री का मंत्र समझ में आ गया तो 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 देम इलेशन जस्ट अट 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 और उसके बाद एक दो एका दुका करके हमें और भी मंदिर यहां से प्लेज कर रहे हैं कि हर जब होता है ना कि घट जो मंगल घट जब स्थाफना करेंगे उससे पहले इंटर फेट प्रेयर यहां पर जरूर होगा मुझे मुझे यकीन है कि जब आपके इनिशेटिव के बारे में लोग जानेंगे समाचार पत्रों में कुछ छपा जाएगा हमारे जैसे कारेक्रमों में इसके बारे में चर्चा होगी और लोग सुनेंगे तो रेप्लिकेट करेंगे ना सिर्फ बंगाल के अलग अलग सांक के हम लोग बोलता हम पर कैटलाइजिंग एजेंट के तौर पर हम उनको मान सकते हैं मैं पढ़ रहा था आपके कुछ लेख भी पढ़ था आपने जो एक चीछ बोली बोला था मुझे बहुत मार्मिक लगा कि आपने का कि राम मोहन रॉय मस्ट पी रेजरेक्टेट तो लगाता मतलब रमायन वही कभी ना कतम होने वाली चले जारी क्योंकि वाकी फ्रंट में कुछ खासकन नहीं पा रही है जो भी इसके पीछे जो सब्सक्राइब हो चाहिए वह भारती जन्ता पार्टी में हो तो राजा रामोन रॉय को किस तरह से आप पोलराइजेशन का जो महाल है जिस तरह से ध्रुवी करन हो रखा है पुरे समाज में उसको कैसे जोडते हैं और राजा रामोन राय कैसे इस पोलराइजेशन के एंटीडोट हो सकते हैं आक्चली राजा रामोन का राय का जो एंटर फेठ है एंटर फेठ यूं ईूटीड इससलस्य तोटीड चेंस कोलराइजेशन एक्चली राज़ारा मुहनराय का यह थो डेक्निकल बन रहा है राज़ारा मुहनराय का डो फिस्दे बीत गई वह बाटे गई वीधिन ऑन्रहमाज एक तो महार्शी देवनरानाथ है वह उसने सोचा कि एक इश्वर बाद है कि सारे इश्वर के वपर जो इश्वर है जो धर्मों का सारे पेगांबरों का और सारे गॉड्स और गॉड्स का तो we are going to worship that. ये महार्शे दिवेननात का थिंकिन है. But Keshav Chandrasenh का जो new dispensation, नौमविधान, उसमें he is actually saying that he is retrieving Raja Ramohan Rai's worship of all faiths in the same place. that we will have a neutral space, the Brahmosabha. Earlier it was the Brahmosabha. So we will have a neutral space and there everybody can come and pray because you are ultimately praying to the same person. You are praying in the same way. So इसलिए अच्चली ये तो उनका एक आपकम है. But the processes, the arguments that he has gone through, those arguments are also very interesting and rather interesting. So those are also worthy of consideration. So if somebody wants to really promote interfaith harmony, I would like to say another thing that on the 22nd, ये जो इंटर वाला था, that was on the 15th, 22nd में Indian Pluralism Foundation, Calcutta में, they have a huge youth wing of youth volunteers for the international, yes, interfaith services. उन्होने राजरामोन्राइ के स्टाच्चू के पास, interfaith religious leaders को बुलाई. All religious leaders came. They also came. They performed a skit. Each one was reading a prayer again from another faith, you know. अच्छा, whatever. Yes. दूसे किसी दूसे दूसे पंत के पास्चू. जिसके लिए उसको घर से निकाल दिया गया. But यहां पे बच्चो को बहुत ही हम प्यार से देखें और इंकरेज किया. So, I am thinking that whenever somebody wants to have an interfaith, you know, wants to rise up to an interfaith level, questions are same as 250 years or 200 years ago जो थे राजरामोन्राइ का और आज बिलकुल से हैं. और शायद उसी innocence से लोग वही सवाल पूछते हैं क्योंकि वो मूल जो है human spirit और nature है. तो यह लड़ाई जगड़ा जो है यह हमारे nature का हिस्सा नहीं है. यह political interplay की वज़े से है कि लोग politics में gains पाने के लिए धर्म का प्रचार करते हैं. तो लोग सती प्रथा के आगे कुछ नहीं जोड़ पाते हैं कि जी राजा रामोहन राए कौन थे आप जाके पूछे तो सौ में से साड़े निन्यानवे प्रतिशत लोग यह बोलेंगे राजा रामोहन राय ने आंदोलन किया और सती प्रथा को खतम कर गिया और सेंचुरी में जब यह सारा प्रोसेस हो रहा था एटीन टेंस ट्विंटीज और थर्टीज का जो पूरा जो पहले जो तीन दशक थे तो उस समय सती प्रथा की प्रेविलेंस क्या थी हिंद बंगाल के समाज में और कौन लोग राजा रामोहन राय के साथ आए और कौन कौन लोगों में उनकी इंदिविजुल के आइडेंटी की बात निकाराहं लेकिन उनके बैग्राबंग के सोचल बैग्राबंग, उनकी लोग थे इंड क्या जिवीडेशं श्री इंके बारे में जानना चाह। तो अप्र ने भी इसको बैंड किया और अपर के उपर जो आफ़त आया कि बापस आगया. बहुत लोगों ने कहा ये वॉलुंटरी है. तो वॉलुंटरिज्म को खतम करने के लिए अपर एक वाज़दारी मामला बनाया सती को. So, very, very complex. You had to report to the police and police will go to your house and then question the lady and all these things. तो आज के भाशा में नौन कोगनिसेबल उफिस. आज के भाशा में कहा जाएगा. तो एक दो जगा अपर के ताइम में भी force apply करने का evidence था तो those people were also hanged. In one case they were hanged also hanged to death. Now when the British came the problem was you see with Murshid Kuli Khan Bengal had almost become independent. So Mughal Raj का जो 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 laws है वो उसमें लागू नहीं होता था. इसने Sati came back with a with a vengeance and Sati was actually a kind of a you know show-off martyrdom भी था, show-off and martyrdom था to gain benefits in land grants and things like that. हमने तो किताबों में पड़ी है की Raja Ramon Raja personally involved होते क्यों की भाभी ने Sati रा किया था. तो उसे वो बहुत personally impact हुए थे जिसकी वजह से वो इस पूरे तरसे movement में और इसकी तरसे अपनी जिंदगी का campaign बना लिया था औरों में. तो बहुत बरी चीज हुए एक है की Jeremy Bentham from British Parliament started taking a lot of interest not only in Indian affairs but in Raja Ramon Raja personally. Thomas Nicolae, then Bob Clatham, then Robert Owen, these big parliamentarians. आज हम अगर British Parliament हमारे साथ नहीं होते उन जमाने में. अगर standing against the East India Company. India would not have seen the modernity that we have seen. I think that is, they need a big thank you. उसके बाद, Raja Ram Mohan Roy ने जो अपना faith, जो भी Unitarianism था, उसमें एक William Adam, Srinampur Baptist, he was also converted. With the anti-sati arguments, after Raja Ram Mohan Roy's death, William Adams goes to America. America में जाके, he uses the same arguments for anti-slavery. Okay. This is a very unique. तो तो ये तो clearly is pushed होता है कि Raja Ram Mohan Roy के जो हिंदुसान में जो efforts थे बंगाल में सतीपता को खतल करने में. उतना दूर जाके एक तरह से जो anti-slavery movement अमरीका में उसका impact हमको देखने को मिलता है. हमको एक चीज और बड़ी interesting, you know, आपके जो अलग-अलग papers में पढ़ रहा था. आपने कहा किए कि anti-sati जो अंदोलन चला था, जो campaign चला था, इसमें हिंदुस्तान में भारत में खास्तोर से idea of citizenship ये उभर के आया from the idea of being a subject, किसी kingdom के subject होने के साब के को आगे बढ़ते हुए, किसी मुल्क के या किसी राश्र के आप नागरिक बनगे. तो नागरिक ना का जो concept है, क्या ये उभर के आया था, राजा रामोन रोय के campaign के रुपस्ट? Yes, of course, this was anti-Sathi campaign was his foundational arguments. Ultimately, when he went to England, on judicial reforms, on peasant reforms, agrarian reforms, permanent settlement, इसमें जो notes है, he is using the same argument. Same argument is in the sense that you see what happens is that he is using a very interesting thing that, you know, the ruler and the ruled, you know, they are under a kind of a contract. जो राज करने वाला और जिस पे राज हो रहा है, उनके बीच में a contract है. Yes, contract. And the purpose of the ruler, the duty of the ruler, is to make all provisions for the ruled, so that the ruled can exercise a creative agency. किसी में उसने कहा कि ये सती जो है, इसमें volunteer, जो भी जो भी है, it is creating a gender divide. I think it is the first feminist tract. Okay. You know, in India. So, he is saying that it is creating a kind of a gender divide. I mean, I am basically, जो जो बन रही है, जो लेडी. जो लेडी इस लेडी इस उसको तु चडाया जा रहा है. जो चडाया जा रहा है. जो चडाया जा रहा है. Sometimes she is also jumping on her own bolisher. जो चडाया जा रहा है, not physically. Emotionally, she is being inspired to become a Sati. You know, it becomes a glory to be attained. Yes. जानती है कि रानी Sati का मंदिर है, जिसमें हर साल लाखों के तादात में लोग जाते हैं और उसकी अभी भी पूजा होती है, तो ऑप्सकुरांटिजम तो हिंदुस्तान में हमको देखने को मिलता है. एक जो चीज बहुत प्रांजिशन से गुजर रही थी कि ठीक बैटल अप्लासी के कुछी सालों के बाद 15-17 सालों के बाद राजा रामोन राय का जन्म होता है, एक तरह से मुगल डाइनस्टी का डिक्लाइन हो रहा है, इस्ट इंडिया कंपनी एस्टाबिश करने की कोशिश करें, तो वो जो प्रांजिशन और जो डाइनमिक सा उस प्रोसेस से उनकी राजनीतिक जो समझ थी, वो कैसे विक्सित हुई, बहुती कम उमर में वो ब्याद उनको भेज दिया जाता है, वो अरबिक पढ़ते हैं, संस्कृत इतना जादा नहीं पढ़ते हैं, नवाबी स्कूल में उनके पि मुलभूत कैसे उनके इंपक्त हुए? 7, he was married and at the age of 9, he was married again twice to two sisters, as was the situation of Kulin and child marriage. So, usually after child marriage, the boy used to be you know, sent away from home for studies and all. Maybe for this reason he was sent off to Patna. But interesting यह चीज है क्योंकि रादेराम हों के फैमिली जो थे, बहुती स्टॉंच Qulin Ram hinaus थे, बहुती स्टॉंच. But you see very interesting, India का सि्टूवैशन अब लेकर हुग जाएं. They are in imperial services. No longer of the Mughals, but of the Nawaf. Okay? And Raka that's rather, yes, has resigned from the imperial services, has become full-fledged zamindan but he is not only teaching his son higher Persian higher Persian but he is allowing the son to study Arabic and seeing his brilliance making him study the full Quran and on the degree of zawardas maulavi so at the age of 14 Ramon comes back having qualified himself as a maulavi अर मेरे खाल से जिन भाशाओं को वो सीखे थे उसमें से अंग्रेजी सबसे बात में सीखे थे सबसे बात में इसे थर्टी जाके तो इनका जो सारा काम था वो अंग्रेजी से बतलब अंग्रेजी से कोई उनका वास्ता नहीं था तो हमको यह नहीं माना जी कि उनकी उपर कोई Western influence आया था जो भी आया था वो बाकी जो हिंदुस्तान के और भारत के जो common heritages हैं उन में से उभर के आये थे और अपने आप बंगाल से निकल के आये थे बंगाल से नहीं आये थे बंगाल से तो पता ही नहीं आये थे अचले अरभिक अरभिक टेक्स पर्शन टेक्स में तो थे और अरभिक में वो सारे घ्रीक टंसलेशन परे थे so he basically went through the same kind of syllabus as David, Hume, Voltaire, all these people went through so all these renaissance giants they whatever they study he also studied they studied in Greek, he studied in Arabic so that was a very big thing and one thing we have to you know acknowledge is that the basis foundation is very similar to everything in Aayini Akpadi and Akbar Nama especially Aayini Akpadi. He was very I think he was very close to the Mughals, he was very close to the family. . whenever Shah Alam used to come he used to look for his ancestors, they used to personally assist Shah Alam in in Mengal so Mughal का बहुत काम revenue records and you know land measurement किसाफ मैंने कपड़ा है कि financial advice देने में भी बहुत महायर थे राजा राम होन रॉय मतलब उनकी social reform को लेके हम उनके जो other multi-faceted talents उसके बारे में बहुत कम जानते हैं तो उसका मतलब है कि सबसे पहले economic liberalization का दौर के सबसे पहले तो आपने एक जगा और चर्चा की है कि उन्होंने जो धर्म और विज्ञान के बारे में जो डुवालिटी थी उसको उन्होंने टैकल किया तो मेरे खाल से आपने सज्जेस्ट किया कि उसको आल्टिमेंटली जाके खतम कर दिया इनकी दूरी को कि आपके कित वगवने का इनकी का सब्सक्तार कर साहि है को विभ फेसे जी को आपकेद्टीश को आपके विवाल मुरू अभेसे उसका फ्क्रैक्टार का सब्सक्ता शोग बजाए ऑन टीटलेटर sé you are idols were actually prophets. So he started attacking all the prophets and the gurus and the brahmins. एक बात बताईए, मैं पहले भी इंटरॉप्ट करना चाह रहा था इस बात पे, एक तरसे वो पूरी तरसे मूर्ती पूजा में था मूर्ती मतलब यह नहीं कि कहीं पर विष्णु भगवान की मूर्ती रख्ये या शिवजी की रख्यों यह ऐसा नहीं लेकिन आपने बता है कि सारे prophets को attack करते थे तो prophets को attack करने के साथ साथ वो कैसे धर्म के लोगों से धर्म के इशूस पर इंगेज कर सकते तो उनसे कैसे disagree कर सकते तो आज के यूग में तो उनको उठा के बैंक देते लोग कि आप atheist है ने ने उन जमाने में पर ऐसा किया था उन जमाने में आप देखेंगे कि राम मोहन रॉय का हर जो प्रॉपर्टी कैलकटा में है इस वर मेंली बेनामी प्रॉपरी प्रॉपरिट आप लॉज को तो अबसेशन जोंगे ने ने च।ब्रॉपर्टा कर लॉज रॉच्ब्साट वह जा ने पर गूच्ज थी था टॉच्टा कर था जूएं यह रूच मोहन जोंगे इस बाहिए प्रॉट राम जोंगेशन कॉच्ज आप्या ओरॉच जो 5000 रुपया उन जमानी में 5000 रुपया मैना से एक ट्रोल आर्मी बनाया था तो अटेक ला जारा मोहद्राइड तो प्रेफिनिटल आर्मी तब भी होते थे आज से डाई सो साल पहले करीब तब भी होते थे हम लोगों का कारिकरम को हमारी चर्चा को खतम करते हुए में जो आकरी सवाल है कि अभी तो टू फिफ्टीएट वर्थ अनिवर्सरी येर के सेलिब्रेशन शुरू हुए आपने कहा था कि पिछले सेप्टेंबर से हो रहा है वो उनकी डेफ अनिवर्सरी की 1833 में उनकी मृत् चाहिए आपके हिसाब से हमारे समाज हमारे सरकार हमारे जो मीडिया और जो पब्लिक डिस्कोर्स है उसमें हम लोग राजा रामोन रॉय को कैसे री इंट्रोड्यूस करें ताकि उनके वैल्यू सिस्टेम्स एक तरह से दुबारा उसी तरह से प्रचलित हो जाए जो उनके जिन्दगी में थे हैं? चलिए इस थोड़ी चर्चा में हमने थोड़ी बहुत कोशिश की है कि राजा रामोन रॉय के को हिंदुस्तान में जो अब मेडियवलिजम में स्लिप बैक कर रहा है उसको दुबारा से रिंट्रोड्यूस किया है और उमीद करता हूं कि अगले एक साल में हम लोग फिर से के कि इस इसके बारे में हमारे प्रोटर गण्हार बाकि तमाम लोग जो है वो इसके बारे में समझेंगे और इस जो स्क्लिप कर रहे है हम लोग इस प्रासस को रिवार्स करेंगे य fifteen सुष्मिता. Thank you, thank you so much.